चोटी सी आखे बड़े बड़े सपने बेपरवा होगे लो चल दिये मैं श्रद्धा सत्यवान धवन निगोज महराश्ट्रा में रहती हूं मैं MSC Physics की पढ़ाई कर रही हूं दूद उत्पादन हमारा खांदानी कारोगार है शुरुवाती दिनों में बाबा बहसों को बेचने का काम किया करते थे मेरे बाबा पैरों से भले ही अपंग है पर सोच से नहीं मुझे और मेरे भाई को मा बाबा ने बच्पन से तबेले के सारे काम सिखाए आज भी लड़कों की परवरेश पर जादा ध्यान दिया जाता है लेकिन मैं बराबरी में विश्वास रखता हूं अगर सच्च मन से कोशिश की जाए तो किसी भी काम मैं सफ़ता सुनी चित है मैं कॉलेज जाने से पहले तबेले में दूद इकठा कर उसे डेरी पहुचाती थी और शाम को घर आने के बाद फिर काम करती थी लेकिन इन सारे कामों को मैंने मेरी पढ़ाई के बीच में नहीं आने दिया मैं शुरुवाती दिनों में टूद विलर पर दूद लेकर डेरी जाया करती थी लेकिन कब तक? कारोबार तो आगे बढ़ा नहीं था इसलिए मैं बुलेरो पिकप के साथ दूद डिलेबरी के सारे काम खुदी करने लग गई माना की काम अलग था लेकिन मुझे मज़े मज़ा आने लगा चाहे फिर भैसों का चारा या खुराक लाने का काम ही क्यों नहीं हो जब कारोबार बढ़ा तब हमने दो मंजिला तबेला बनाया और अब हमारी कुल असी भैसे हैं अब मैं रोजाना चार सो से साड़े चार सो लीटर दूद खुद डेरी लेकर जाती हूँ श्रदा इस गाव की शान है उसे देखके लगता है कि मुझे भी पिक अप चलाना चाहिए मेरे बाबा घमीशा कहते हैं कि मेरी बेटी मेरी ताकत है और वो महनत के साथ कुछ भी हासल कर सकती है बस इसलिए मैं हर वक्त महनत करती रहती हूँ ताकि एक दिन उनका नाम रौशन कर सकूँ